अब ये बड़ी खबर उत्राखन के नैनिताल से है कि यहाँ जंगलों में लगी आग अब बेकाबू हो गई है बतादे कि आग गर्मी बढ़ने के कारण लग गई है आग इतनी बढ़ गई कि शुकरवार को हाई कोट कॉलोनी के पास तक उसकी लब्टे पहुच गई जबकि रूद्र प्रयाग जुले के जंगल में आग लगाते तीन व्यक्तियों को गरफतार कर जेल भेज दिया गया पिछले 24 घंटों में विभिन अस्थानों पर जंगलों में आग लगने की 31 नई घटनाय सामने आए जिन में 33.34 हेक्टेर वन शेत्र प्रभावित हुआ है मुखेमंत्वी पुशकर सिंग्धामी आजखोज नैनिताल के हलदवानी पहुचे जहां वो जंगल की आग रोकने को लेकर चलाय जा रहे ऑपरेशन की समीक्षा करते हुए नज़राए आग के बढ़ते कहर के बीच मुखेमंत्वी पुशकर सिंग्धामी ने अधिकारियों को एलर्ट रहने और सभी विभागों के साथ समन्वय कर उसकी रोक्थाम के उपाय करने को कहा आपको बता दे कि नैनितार जुला मुख्याले के पास के जंगलों में लगी आग ने भीशन रूप ले लिया और आग से पाइनिस शेत्र में इस्थित हाई कोट कॉलोनी को भी खत्रा पैदा हो गया है जबकि शेत्र में यातायाद भी प्रभावित हुआ है वन्विभाग कि आग हमारे लिए चुनोती है ये एक बड़ी आगे हम सभी जरूरी जरूरतों के लिए काम कर रहे हैं वही नगरनिगम के कारेकारी अधिकारी राहुल आनन ने कहा कि हमें भारतिये वायू सेना के हेलिकॉप्टर द्वादा आग बुझाने के लिए नैनितार से पानी ले ने के लिए तो हमें सुचनाई थी तो हमने उस क्रम में ही यह पर वो पिया था ता ता था यहां पर जो ऑब बन कराई थी किन्तो यह जग जाहिरे कि नैंताल में कई जगों पर आग लगे है पाइन्स के पास एरिस के पास और हमारे लड़िया कंठा में जो एर फोर्स स्ट स्टेशन उसको सुरक्षित रखा जाए उनके चारों तरफ जो आग पहुंच रही थी उन स्टेशन तक उसको बुझाया जाए जगलों की आग हमारे ले बहुत चुनोती है और लगातार आग बड़ी है उसको लेकर हम लगातार तैयारी की कर रहे हैं लगातार जो ज़रू में भी करी है हमारा हर प्रियास रहेगा कि जल्दी जल्दी इस आग पर काबू कर आजा हम इसके लिए काम कर रहे हैं